हेलो स्टूडेंट्स अपना गुर्कुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदे सिंग राजावत और आज हम देखने वाले हैं हमारी क्लास 9 पॉलिनोमिल चेप्टर का लेक्चर नमबर 4 लेक्चर नमबर 4 में हम जो टोपी कवर करने वाले हैं वो है कि जीरो ओफे पॉलिनोमिल का क्या मीनिंग होता है इसके ओपर हम लोग बहुत सारे क्योंस भी करेंगे लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोग इसके ओपर यहां पे मैंने 2 क्योंस लिखे इनको करके नेक्ष स्लाइड में लोग 4-5 क्योंस को और इसको शूल करेंगे सब्सक्राइए जो कि मैंने लास लेक्चर को देख लिए उसके बाद में आप लोगों को यह लेक्षर बड़ी आसानी से समझ में आजेगी तो मैं मै और x any number है, कोई भी एक real number है x, हमने क्या किया है, x is equal a को, a के उपर इस polynomial की value निकाली है, जिसको हम कैसे लिखेंगे p, यह हो गई value of a polynomial, हमने यह सारी चीज़े last lecture में पढ़ी है, यहां तक हमने पढ़ लिया था, कि polynomial की value कैसे find की जाएगी, तो जैसे x is equal a के उपर इस polynomial की value बता इसका मतब है, जहाँ जहाँ variable x given है, वहाँ वहाँ क्या करेंगे, x के उपर a replace कर देंगे, तो हमें जो value मिलेगी, यानि की a मिलेगा, वह हमारे polynomial की value हो जाएगी, अब ध्यान से समझना, इस से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, तो मानलो हमने x is equal a के उपर इस polynomial की value निकाली, पी आई, और वह किसके equal आगई, 0 के equal आगई, बहुत जहाँ से समझना, भई हमें निकालनी polynomial की value है, लेकिन अगर polynomial की value किसके equal आगई, 0 के equal आगई, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या, कि x बराबर a put करने पर polynomial की value हमें कितनी मिली, 0 मिली, तो अब जहाँ से सुनना की polynomial की meaning क्य 0 का meaning होता है, कि polynomial में variable की value पुट करो, और अगर value पुट करने पर, polynomial की value हमारे को 0 मिल जाए, तो variable था, जो आपने पुट किया था, इसी variable को क्या बोला जाता है, 0 बोला जाता है, दान रखना यह यह वाला 0 नहीं है, इसका नाम 0 है, ठीक है, इसको हिंदी में बोला जाता है, अगर आप लोग याद रखना चाहो, तो रख सकते हो, हिंदी में इसको सुन्यक बोलते है, और जो हमारा 0 है, इस 0 मतलब जो यह वाला 0 होता है, इसको हिंदी में सुन्यक बोला जाता है, तो देको दोनों में difference है, अब लोगों के English की वज़ से problem हो रही है, कि दोनों का meaning सेम से हमसाल लग रहा होगा, तो यहां दानक ना, X is equal A, इसका नाम दे दिया, उस नाम का बोला हमने 0 है, I hope आप लोगों को 0 का meaning समझ में आगया होगा, मैं एक बार वापस पता देता हूं, कि हमें क्या करना है, पॉलिणोमाल की value find करनी है, जिसे X is equal A पर value find की, और अगर polynomial की value X is equal A के उपर हमें कितनी मिल जाए, 0 मिल जाए, तो हम बोलेंगे कि जिस भी variable की value put करने पर, polynomial की value 0 मिली है वो वाला variable ही क्या कहलाएगा मतब उस वाले variable की जो value होगी वही क्या कहलाएगी 0 कहलाएगी इसी को मैंने word form में भी लिख दिया तो देखो if px is a polynomial and a is any real number कि px एक polynomial है और a कोई भी एक real number गिवान है if the value of px becomes equal to 0 at x is equal a अगर x is equal a के उपर polynomial की value हमारे किसके equal बन जा पिए 0 के equal तो हम बोलेंगे x is equal a is known as 0 of px तो इसको क्या बोला जाता है 0 of px बोला जाता है I hope आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी मैं चोटा सा question आप लोगों को यहां पर एक्सप्लेंग करके बताता हूं देखो उससे आप लोगों और अच्छे समझ में आ जाएगा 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 मालनों की px is equal क्या दियावा है x minus 2 गीवन हमारे को क्या करना है इस पोलिमोमेल की x is equal 2 पे value find करनी है तो जब value find करेंगे तो कितना आएगा p2 बराबर होगा x is equal 2 replace 2 minus 2 होगा 2 minus 2 होगा तो कितना आगया 0 आगया यानि कि मैं बोल सकता हूं कि x is equal 2 के उपर इस पोलिमोमेल की value निकालने पर हमारे को value कितनी मिली 0 मिली तो जिस भी variable की value के उपर यानि कि x के जिस भी value पर हमारे को value polynomial की value कितनी मिल जाती है 0 मिल जाती है उसी variable की value को यानि कि x की value को या अगर x के अलावा कोई other variable होगा तो उस value को हम क्या बोलेंगे उस वाले polynomial का 0 बोलेंगे तो हम बोलेंगे कि यह वाला x is equal 2 इस p x is equal x minus 2 का क्या है एक 0 है I hope आप लोगों को इसका meaning अच्छे से समझ में आ गया होगा अब यहां पर एक question है इसको भी हम करके देखते है फिर यह वाला question देखते है तो देखो एक polynomial given है p x is equal x power 6 sorry x power 3 है यहां पर ठीक है minus 6 x square plus 11 x minus 6 given है P1 निकालना P2 निकालना P3 निकालना देखते हैं value क्या आती है अगर मालनो P1 के उपर value 0 आगी तो हम बोल देंगे कि x is equal 1 इस वाले polynomial का एक 0 है अगर 2 पर भी 0 आगी तो भी बोल देंगे कि 0 है मालनो 3 पर 0 नहीं आई तो हम बोल देंगे तो 1 पावर 3 माइनस 6 multiply 1 square plus 11 multiply 1 माइनस 6 तो कितना होगा यह 1 पावर 31 होगा 6 multiply 1 कितना हो जाएगा 6 होगा plus 11 minus 6 तो देखो सब्सक्राइब 11 है 11 प्लस 1 कितना होगा 12 माइनस 6 हो माइनस 6 कितना होगा माइनस 12 जब आगे subtract करोगे तो कितना मिलेगा 0 मिलेगा तो क्या x is equal 1 के उपर इस polynomial की value हमें 0 मिल गई तो हम बोल देंगे कि x is equal a मत्तब x is equal 1 इस वाले polynomial का 0 होगा ऐसे 2 के उपर value निकालते हैं तो देखो 2 power 3 minus 6 multiply 2 square plus 11 multiply 2 minus 6 आगे क्या होगा 2 power 3 कितना होता है 8 होगा 2 power 2 4 होगा 4 को minus 6 से multiply करोगे तो minus 24 इसको इससे multiply करोगे plus 22 और यह minus 6 अब देखो 8 और 22 दोनों plus के हैं दोनों को combined करोगे तो कितना बन जाएगा 30 बन जाएगा और minus 24 और minus 6 किसके हैं दोनों negative है दोनों minus 30 बना लेंगे और आगे सब करोगे तो क्या होगा 0 आएगा तो मैं बोल सकता हूँ X is equal 2 यह भी क्या है इस वाले परिगमेल क्या है जीरो होगा I hope यह चीट आप लोगों को समझ में आ गई होगी ऐसे X is equal 3 के उपर यानि कि P3 की value भी निकाल के देखते हैं कि कि निकल के आती है तो देखो 3 cube माइनस 6 multiply 3 square plus 11 multiply 3 minus 6 तो देखो 3 का क्यूब 3 3 जा 9 9 3 जा 27 27 आयो 3 का square कितना होगा 9 9 को 6 से multiply करोगे minus 54 आयगा 11 को 3 से multiply करोगे तो 33 आयगा और minus 6 चली रहे है तो देखो दोनों को 8 कर लो इन दोनों को combine करोगे तो यह हो जाएगा 60 27 प्लस 33 60 हो गया माइनस 54 माइनस 6 इन खितना हो गया माइनस 60 हो तो आगे जब सब्सक्रेट करोगे तो जीरो मिलेगा यह लिए कहां बोल सकते हैं एक्सेजिए रिक युकल वर्ण कोमाटी कोमाटी आर दा जीडो जूफ है पी ऐग्स आर्दा जी रोज फीए ओप आप लोगों को पिजी इसका मीनिंग समझ में आगया होगा इसके ऊपर क्यों सकते है कर दिया तो देखो अगला टोपिक क्या है अगला क्या है verify that the numbers given alongside of the polynomial, मतब यह polynomial given है और इसके साथ में हमारे को कुछ numbers given है, यह में बताना है, verify करके कि क्या यह इसके 0 है या नहीं है, तो मैं क्या करना है, जैसे मालनों कि इस वाले polynomial को मैं कुछ नाम दे देता हूँ, यह polynomial क्या है? Px है, तो मैं क्या करना है? पोलिनोमेल की वेलू, पी एक्स की वेलू क्या करनी है, माइनस 3 पे निकालनी है, ऐसे पी एक्स की वेलू किसके निकालनी है, माइनस 2 पे निकालनी है, वन पे निकालनी है, और 2 पे निकालनी है, अगर हमारे को सब के उपर क्या मिल जाता है, 0 मिल जाता है, तो हम बोल देंग माल्टिप्लाई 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 करना है माइनस माइनस प्लस प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस प्लस यहनि result positive निकल के आएगा 3 3 9 9 3 27 27 3 3 3 2 जा कितना हो गया 81 हो गया अब यहां पर माइनस 3 का cube करने माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस 3 3 9 9 3 27 यहनि माइनस का 27 बना उसको जब 2 से मल्टिप्लाइ करोगे positive के 2 से तो कितना बन जाएगा माइनस का 54 बन जाएगा I hope यह चीज़ आप लोग समझ पा रहे होंगे यहां पर 3 का स्कॉयर माइनस 3 का स्कॉयर करोगे माइनस माइनस प्लस 3 तरी जा 9 और 9 को जब क्या करोगे 7 से मल्टिप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा माइनस का 30 सोली 63 हो जाएगा क्योंकि यह नेगेटिव था इसलिए नेगेटिव निकल के आया अब यहां माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और 8 3 जा 24 होता है प्लस का 12 साथ में चली रहा है अब इसको आगे हम लोग फर्दर सोल करते हैं तो देखो माइनस 2 में नीचे लिख देता हूँ तो देखो पोजिटीव पोजिटीव वालों को एक साथ कम्माइंड कर लो 81 और 20 80 और 20 कितना हो गया 100 हो गया 100 और 101 101 और 4 कितना हो गया 105 हो गया 105 और उसमें जब 12 वाइड करेंगे तो कितना होगा 117 ऐसा इन दोनों को एड करो 50 और 61 110 हो गया 110 हो गया 110 में 4 और 3 और एड कर लोगे तो कितना हो जाएगा 117 जब दोनों को सब्रेट करोगे तो कितना आएगा 0 आएगा मतलब बोल सकता हूं कि X is equal minus 3 इस वाले polynomial ये वाला polynomial गिवन है इसका 1 0 है I hope ये चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आगयोगी अब P minus 2 पर value निकालते हैं तो देखो minus 2 power 4 plus 2 multiply minus 2 cube minus 7 multiply minus 2 square minus 8 multiply minus 2 plus 12 तो देखो इनकी values में direct लिख दूँगा आप लोग खुद निकाल ले ना P1 की वागेरा कि इनकी value निकाल देता हूं में minus 2 power 4 minus 2 power 4 मतलब minus minus plus plus minus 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 फिर से plus 2 power 4 का मतलब 2 2 जा 4 4 2 जा 8 8 2 जा 16 एन इसका result कितना हैगा 16 minus 2 power 3 minus minus plus plus minus minus 2 2 जा 4 4 जा 8 8 को जब 2 से multiply करेंगे तो कितना हैगा minus का 16 क्यों क्योंकि ये वाला negative का बना था और ये positive है तो minus 16 आगया ऐसे minus 2 का square करोगे तो minus minus plus हो गया 2 2 जा 4 हो गया और 4 को जब 28 से multiply करोगे तो कितना हैगा minus 28 आगा क्योंकि ये negative है ऐसे देखो minus minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा और 8 2 जा कितना हो गया 16 हो गया और plus 12 तो देखो 16 minus 16 जा 0 हो गया ऐसे जब इन दोनों को 8 करोगे तो ये कितना बनाएगा plus का 28 हो जाएगा और दोनों को जब separate करोगे तो कितना हो गया एक positive एक negative है तो 0 आगया और बोल सकते है P1 भी कितना आ रहा है P minus 2 के उपर हमारे को value कितनी मिली है 0 मिली ऐसे देखो आप लोग जब 1 के उपर और 2 के उपर भी value निकाल के देखोगे न तो ये भी आप लोगों को कितनी मिलेगी 0 मिलेगी तो देखना आप लोग निकाल के देखना P1 और P2 के उपर भी value कितनी मिलेगी आप लोगों को 0 मिलेगी तो इससे हमें यह प्रूफ हो गया, कि चारो के चारो क्या है, इसको 0 होंगे, तो यही तो हमें क्या करना था, वेरिफाइ करना था, कि X is equal minus 3, minus 2, और 1, और 2, यह चारो के चारो क्या है, इसके 0 है, I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी, वीडियो को कीजिए, इसको अच्छे से नोट कर लीजिए, next slide पे हम लग कुछ questions को और solve करते है, अब हम इस topic पे 2-3 questions और solve करते है, कुछ questions और हैं, जो हम next slide पे और लेंगे, तो देखो ध्यान से समझना इन questions को, यह थोड़े से different type के questions है, अभी तक हमने क्या किया, जीरो का meaning समझा, वेल पोलिनोमेल की उपर, पोलिनोमेल की वेलिव फाइंड करते हैं, अगर हमारे को पोलिनोमेल की वेलिव जीरो मिल जाती थी, तो वेरियेबल की, यह यह थोग लोग को यह चीज़े समझ में आ गई थी, अब हमारे को थोड़े से different type के questions given है, question को दियान से पढ़ना देखो, इ if x is equal to, is a 0 of the polynomial, px is equal to x square minus 3x plus 7, then find the value of it, यहनी कि इस भाइ उसने खुद बोल दिया है, कि x is equal to, इस वाले पोलिनोमेल का 0 है, इसका मतलब क्या है, वो यह बोलना चाहरा है, कि हम बोलेंगे, if x is equal to, is a 0 of px, 0 of px, then, हम इसका मतलब है, कि p2 अगर हम निकालेंगे, तो हमें कितना मिलना चाहिए, 0 मिलना चाहिए, क्युकि x is equal to so called two a, is a 0 है, इसका मतलब है, x is equal to two a,anovry know minus 2, पर पोलिनोमेल की value is a 0, पर 0 है, तो हम क्या उसने कानना है, इस वाले multiply 2 square minus 3 multiply 2 plus 7a, यह कितना आना चाहिए, 0 आना चाहिए, क्योंकि x is equal 2, एक क्या है, इस वाले polynomial काई 0 है, इसका मतलब x is equal 2 के उपर, इस polynomial की value 0 आई जी, आगे देखो, फर्दर सोल करते है, 2 का square कितना होगा, 4, 4 को 2 से multiply करेंगे, 8, अब इसको लिखने की जबरतनी है, इधर 8 है, इधर minus करेंगे तो कितना हो, मतलब multiply करेंगे तो 6 हो जाएगा, plus 2a बराबर 0, एक माइनस 2 कितना हो गया, 2, 8-6 कितना हो गया, 2, और 2 other side जाके कितना हो जाएगा, minus का 2, और इधर क्या बचके, 7 बचके, और यहां पर 7 multiply में, other side जाके क्या हो जाएगा, divide में, तो A की value कितनी म पड़ेगी, क्या बोला है, if x is equal 4 upon 3, इस वाले polynomial का 0 है, तो बताओ, k की value बताओ, इस वार k को unknown कर दिया, इसको पता करना है, तो हमें क्या करना है, solution लिखना है, कि P 4 by 3, कितना आना चाहिए, 0 आना चाहिए, क्योंकि उसने खुद बोला है, कि x is equal 4 by 3, इसका क्या है, 0 है, य इसकाल नहीं, 0, तो देखो, 6 multiply 4 upon 3, power 3, minus 11 multiply 4 upon 3, power 2, plus k multiply 4 upon 3, minus 20 बराबर कितना आएगा, 0 आएगा, 4 upon 3 का cube करना है, तो देखो, 4 का cube करना है, 4 4 जा 16, 16 4 जा 64, उपर आगा 64, नीचे क्या हो गया, देखो, 3 3 जा 9, 9 3 जा 27, minus 11 multiply, 4 का square कितना होगा, 16, और 3 का square कितना होगा, 9, plus, यहां कितना होगा, 4 के अपोन 3, 4 को multiply करके लिख दिया, minus 20, is equal 0, अब द्यान से समझना देखो, यहां पर देखो, यह दोनों 3 से divide हो रहे है, 2 time divide हो रहे है, 9 time divide हो तो ऊपर तो कितना बच गया, 128 और नीचे कितना बच गया, 9, 128 का मतलब है, 64 को मिने, 2 से multiply कर दिया, 128 है यहां पर क्या बनेगा, बनेगा देखो, यहां भी अगर आप लोग नोटिस कर पा रहे हो, तो देखो क्या बनेगा, द्यान से देखो, नीचे तो 9 यह आएगा, क्या, ऊपर 16 को 11 से multiply करना है, 16 को 10 से multiply करते है, 160 आता, एक बार और करो गे तो 69 और 8 कर दो, तो पहले 10 एड कर बाकि सब को अधर साइड ले जाएंगे तो देखो 4K by 3 वाला टाम ऐसे कैसे रखो इधर यह 20- का अधर साइड के किसका हो जाएगा प्लस का यह 128 अपो नाइन पोजिटिव हो जाएकर नेगिटिव हो जाएगा और बाकि सब्सक्राइब तो 180 आएगा बीच में माइनस आएगा 9 को 9 से डिवाइट करोगे वन आएगा 128 यह उसके बाए में क्या होगा प्लस का 176 अब इनको क्या करना है थो कमाईन करना है तो दてको थो कमाईन को केसे कर सकते हो अब लोग इन दोनों को साथ में हां अधर साइड क्या चल रहा है इसको यहां पर डेतो है यह क्या है इदर की तरफ 4害 तो फोर एक टेड करोगे तो यह बनेगा 356, उसमें से 128 को माइनस करना है, जैसे 128 को माइनस करोगे तो यह बन जाएगा 228, आप लोग माइनस करके देख ले ना, तो यहां तो कितना बन गया 228 अपन 9, अब देखो कुछ डिवाइट अगेरा हो रहा हो रहा है, तो देखो दोनों 3 से 3 times हो रहा है, 7 time, 21 आया, 1 बचा, 1 के आगे क्या note किया, 8 note किया, 26 हो गया, मतलब 18 हो गया, 18 में कितने टाइम डिवाइड होगा, 6 time, तो इधर क्या बन गया, 76 upon 3, हमें तो K की वेलू निकालनी है, 76 upon 3, इधर ये 3 किस्म है, तो जब इससे डिवाइड करोगे तो 19 फोड जा कितना होता 76 यह निकि मैं बोल सकता हूं कि हमारे को जो की वेलु मिली है वो कितनी मिली है 19 मिली है आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी इसको आप अच्छे से नोट कर लिजिए वीडियो को पोच करकर या फिर पहले इसको देख लिए उसके बाद में त्यान अब द्यान अकना इसका जो अब वाकिया का सुलूशन हो वह मैंने यहां लिखा है इसका और एक्सिट्रीकल 4 अपन 3 उसने डाइरेक्ट बोल दिया था कि यह दोनों इसके 0 जे इसमें डाइरेक्ट नी बोला यही चीज इंडायरेक्ट ली बोली है क्या बोला देखो इस जीरो ऑफ दा पोलिणोमेल पी एक्सिट्रीकल एक्स स्कार माइनस 8x प्लस के इस दा HCF of 6,12 then find the value of key अब इसमें तो सीधा सीधा आपको 0 बोल दिया 2 अब इसमें 0 2 नहीं बोला उसने बोला इसका जो 0 होगा ना वो कितना होगा 6 और 12 का जो HCF होगा वो इसका 0 होगा तो हमें बोल सकते हैं आपे solution लिखें तो 0 of Px बराबर क्या होगा HCF of 6,12 और 6,12 का जब HCF निकालोगे ना तो आप लोग निकाल के देख लेना कितना निकल के आएगा 6 निकल के आएगा तो हम बोल देंगे कि x is equal 6 जो होगा ना ये क्या है इसका polynomial का 0 है I hope आप लोगों कोई इसका meaning सबंज में आगा होगा क्या बोला है मैं एक बार वापस से explain कर देता हूं कि एक पोलिगमेल गिवन है इन दोनों का एक्षांस में तो direct बोल देता था कि x is equal 2 और x is equal 4 upon 3 क्या है इन दोनों पोलिगमेल का अलग-अलग पोलिगमेल का 0 है यहां उस X is equal 6 इसका 0 है तो मतलब अगर हम पोलिगमेल की value 6 पे निकालेंगे तो हमें कितनी मिलनी चाहिए 0 मिलनी चाहिए इसका meaning यही तो हुआ तो यहां पे देखो value put करते है 6 square minus 8 multiply 6 plus k बराबर कितना आची 0 6 square कितना होगा 36 minus 48 plus k बराबर 0 तो देखो minus 48 other side जाके किसका हो जाएगा plus 48 36 जिसके आगे कुछ भी नहीं पोजिटिव है other side जिस जाके किसका हो जाएगा minus का जब आगे सब्टेक करोगे तो कितना आएगा 12 वाएगा एंड कि k is equal 12 क्या हो गया इसका answer हो गया I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा वीडियो को पोज कीजिए तीनों को अच्छे से note कर लीजिए next slide के हम लग कुछ questions को और solve करते है अब हम पहले एक question और करते हैं फिर आप लोग के लिए मैंने ये 2 questions over के लिए लि होता है इसके ऊपर पूछा जा सकता है उसको solve कर लेते हैं फिर दोनों को मैं एक बार explain कर दूंगा किसमें करना क्या है तो देखो इसमार क्या बोला इफ x is equal 0 and x is equal minus 1 are the zeros of the polynomial f x is equal 2x power 3 minus 3x square plus ax plus b then find the value of a and b इसमार क्या बोल दिया इसमार दो वेलिए आपको एक मिनट मैं देखता हूं मार करका देखें तांसा समन्ना x is equal 0 और x is equal minus 1 यह दोनों के दोनों इस पोलिणोमेल के जीरो है ऐसा बोला है कि देखो if x is equal 0 and x is equal minus 1 are the zeros of the polynomial this तो हमें बताना a और b कितना होगा तो अगर x is equal 0 or x is equal minus 1 is 0 है जिसका मतलब क्यह होगा कि अगर हम f 0 निकालेंगे तो भी कितना आएगा 0 आएगा और अगर f to minus 1 निकालेंगे तो भी क्या आएगा ।ुम्हों के काम करते हैं पहलेcode निकालते है यृकud क未न Q ideal के सब्सक्राइब डिके physicists भूला एक होगल कर द influences खनिस जुर्णी वैक्षिकार माइनस वन क्या है इसवाले व्यंद हो निकालना काथ तो F0 निकालने F0 का मतलब क्या हुआ 2 multiply 0 power 3 minus 3 multiply 0 square plus A multiply 0 plus B बराबर कितना आना चाहिए 0 आना चाहिए तो देखो यह तीनों तो कितने हो गए यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 लास्ट में B बराबर कितना आगया 0 आगया तो एक की वेल्यू दो में मिली गई वहतासानी से अब उसने बोला है कि पोलिनोमेल की मतलब X to equal minus 1 इसका 0 है मतलब पोलिनोमेल की वेल्यू अगर हम X to equal minus 1 पर निकालेंगे वह भी कितनी आनीचे 0 तो इस पोलिनोमेल की वेल्यू निकालते है तो देखो 2 multiply minus 1 cube minus 3 multiply minus 1 square plus A multiply minus 1 और plus B बराबर कितना आएगा 0 यह B है द्यान लग तो देखो minus 1 की पाऊइब 3 minus minus plus plus minus minus और 1 को जब 3 time multiply करोगे तो 1 है यह आएगा तो इसका result माइब 1 is square minus minus plus 1 square करोगे तो 1 यह आएगा 1 को 3 uit 3 का यह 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 minus का है तो minus है और white को 1 से मल्टिप्लाइ करो तो A आएगा साथ में B चली रहा है बढ़ाबर 0 यह माइनस 2 और माइनस 3 अधर साइड जाके किसका हो गया प्लस का हो गया तो यह कितना बचा है इदर की तरफ माइनस A बच गया 5 अब हमें पता है B की वेलुव हम ओल्रडी निकाल चुके है कितनी यह 0 है तो इसको इसके पर रेप्लेस कर देते हैं प्लस जीरो बराबर 5 यानि कि माइनस ए बराबर कितना गया 5 लिए तो एकी वेल्य निकालनी है तो आप लोग चाहिए से माइनस को इधर रखो या उधर एको कोई फरक नहीं पड़ता है तो हम डायेक्ट बोल देंगे ए बराबर कितना गया माइनस का 5 तो हमारे को आंसर मिल अब देखो यहां पर मैंने आप लोगों के लिए दो क्यों टालें यह अप लोगों को करने है तो अच्छे से पूरा एक चीजे जो भी कॉंसर्प सीखा उसको अपलाई करना है और फिर जो भी रिजल्ट आता है वह कोमेंट करके बताना है पहला क्या रिट कर देता हूं कि इस सबस्क्राइब को यहां पर पॉलिनोम्यल सबखों रिजल्ट रिट इस पॉलेता है और ऑनाइसा है यह जैसा जैसा क्यों बोलाई आप लेए शाप-र उपान-धायगों दे रिट वाला दा इस मारे उसके जगे पर क्या देर तो एस वोगश सब्सक्त करना है और जो भी गोल दिया एक्स जीकल 2 एक्स जीकल 0 इस वाले पॉलिणोमेल की जीरो है तो ए और बेकी बताऊ तो जैसे इसको सोल किया वैसा ही इसको भी सोल करना है तो इन दोनों के आंसरस आप लोगों को मेंट करके बताने इसको आप वीडियो को पोच गर के नोट कर लीजिए नेक्स र की जीरो के से फाइंड कियाए उसका क्या मेनिंग मुन ए उसका मेनिंग तो समझता है तो यह बता देता हूं उनकी यह तॉज क्या थे लिश पयोगों को सब्यार कर्या कि आप लीनियर पॉलिनुमेल का मतलब है अब कोई भी linear polynomial पहले जनरली दिखता कैसे है, वो polynomial कुछ ऐसा लिखावा दिखेगा, AX प्लस B टाइप का, और यहां पे A0 नहीं होना चाहिए, और A और B क्या हो नहीं चाहिए, कोई भी real number हो सकते, इसका क्या मतलब हो समझो, यहां पे देखो, variable X है, यहां पे कोई भी variable नहीं है, यहां पर variable की power 1 है, यहां कुछ भी power नहीं होती है, वहां one होती है, और यह variable है यह नहीं, तो variable की power 0 है, और 0 और 1 में highest कितनी है 1 है इसलिए इसके degree कितनी है 1 है तो कोई भी linear polynomial कुछ ऐसा दिखता है AX plus B type का दियान रखना A0 नहीं होना चाहिए इसका कारण क्या है अगर A0 हो गया तो यह पूरा 0 हो जाएगा और अगर यह पूरा 0 हो गया तो only B बचेगा और B तो एक constant time है तो यह वाला linear polynomial नहीं रहे क्या बन जाएगा constant polynomial बन जाएगा इसलिए कुछ conditions है और A और B हमेसा real number ही हमारे को लेने अगर यह दियावा है तो इसके 0 का क्या मतलब है इसके 0 का मतलब है कि अगर हम इसकी जगह पर x-ray पर कुछ value पूट करें और हमारे को इस polyomal की value क्या मिल जाए 0 मिल जाए तो x-ray पर जो भी पूट करेंगे वह इसकी क्या होगी इसका 0 के लाएगा तो यह समान लो कि x-ray पर हमने क्या पूट किया है alpha इसको क्या पढ़ता है alpha sign कैसा बनता है दान रखना alpha बोला जाता है और कैसे बनाया जाएगा ऐसे करके ऐसे ठीक है तो आप लोग बनाना सीख लेना तो अगर हमारे को x-ray पूट करने पर value कितनी मिल जीरो इससे पहले के जो टोपिक्स जब पढ़े है वहां पर एक अलफा की जागा पर एक पूट कर दिया था अब यहां पर आलफा माल जिए उससे कोई फरक नहीं पड़ता और अगर हमारे को इस पोलिनोमील में अलफा वेल्यू पूट करी तो रिजल कितना मिल गया जीरो मिल गया तो बोलेंगे कि एक से जीकल अलफा ही क्या होगा इसका जीरो होगा होगा I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गई होगी अब देखो मैं क्यों समझाता हूं कि जैसे मालनों कि x is equal sorry p x is equal 2x minus 3 x polynomial given है कुछ पोलिजमाल दिख रहा होगा linear polynomial दिख रहा होगा अब सबसे पहला question तो में आप लोगों से यह है कि आप लोग बताओ ज्यादाता लोगों ने सोचा होगा वो ज्यादाते लोगों का जवाब होगा 3 लेकिन इसमें with sign लेते हैं तो b की जग़े पर कितना है minus 3 है तो यह चीज ध्यान लग ना कि हम लोगों ने यह लिका जिन्नोंने minus 3 सोचा है उनका बिल्कुल correct था अब क्या करना है हमारे को चेक करके बताना है कि यह वाला इसका 0 है या नहीं है यह चेक करना है हमारे को तो हम क्या करेंगे इस polynomial की x equals three by two पे क्या करेंगे value निकालेंगे अगर value हमारे को 0 मिल जाती है तो बोल देंगे कि x equals three is equal three is zero है otherwise नहीं है तो देखो 2 multiply 3 upon 2 minus 3, 2 से 2 divided हो गया, 3 minus 3 वराबर 0 आगया, यहनि कि xp 3 by 2 की value कितनी निकल के आई है, 0, तो हम बोल देंगे, कि यह वाला इस polynomial क्या-क्या है, 0 है, I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आगया होगा, किसी भी polynomial का 0 का क्या meaning होता है, अब यह हमारा अगला topic है, यहां तो क्यों check करना था हमारे को, value put करी, अगर हमारे को polynomial की value 0 मिली, तो हमने बोला कि जो भी value given थी, वो क्या है, उसका 0 था, otherwise नहीं होगा, अगर जैसे समालनो कि यह note equal 0 आता, ठीक है, तो हम बोल देते कि x is equal 3 by 2 इसका 0 नहीं है, अब आगे क्या है, वो धान से समझो, इस बार 0 given नहीं होगा, verify नहीं करना कि 0 है या नहीं, इस बार 0 find करना है, तो find कैसे करेंगे, तो देखो, अभी हमने क्या सिखा था, कि x is equal हमने क्या put किया था, alpha put किया था, और हमारे को polynomial की value, p alpha पराबर 0 मिल रही थी, तो हम इसको क्या बोल रहे थे, 0 बोल रहे थे, अभी तक ऐसा ही किया है, अब हमारे को 0 find करना है, मतलब x is equal alpha find करना है, अब इसको find कैसे करें, तो हम लोग reverse order में चलेंगे, हमारे को क्या करना है, जो भी px given होगा न, उसको क्या करो, 0 के equate करो, ठीक है, 0 के equal put करो, हिंद इंग्लिस में लिख रहा हूं, समझना आना जरूरी है, ठीक है, तो यहां से हमें क्या मिलेगी, x की value मिलेगी, और जो भी x की value मिलेगी न, वहीं जैसे मान लोग कि x की value मिली, क्या मिलगा है, हमारे को alpha मिलगी, तो जो x की alpha जो भी मिलेगा, यही हमारे polynomial का क्या होगा 0 होगा, I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आयोगा, अब एक दो questions करके बताता हूं, मैं देखो, question क्या है, find the zeros of the polynomials in each case, यहां पर 4 questions दिये वे हैं, इन 4 के अंदर, यह polynomials given है, इनके में 0 find करने, तो 0 find करने का क्या मतलब है, हमारे को polynomial को किसके equate करने है, 0 के equal कर दो, ultra order में, reverse order में चलेंगे, हम लोग, यानि कि, x plus 5 बराबर कितना होगा, 0, 5 इधर की तरह plus का, other side जाके minus का हो जाएगा, यानि कि, x equal minus 5 क्या है, इस वाले polynomial का 0 है, आप चाहो तो verify करके देख लो, x से अब पूट कर दो, minus 5 पूट कर दो, minus 5 प्लस 5 कितना हो गया, 0 हो गया, मत अब अगर x से जुकल हम देखो, यहां पर पूट करके देखे, f minus 5, तो कितना आएगा, minus 5 प्लस 5 बराबर, 0 आगया, यानि कि, हमारे को f minus 5 की value कितनी मिली है, 0 मिली, तो हम बोल देंगे, कि यह वाला, जो हमने निकाला, x से जुकल minus 5, यह इसका क्या है, बोलें हो गया, है, I hope आप लो minus 5 upon 2, यह क्या हो गया, इस वाले polynomial का, 0 हो गया, ऐसे इसका निकालोगे, तो 2x को 0 के बराबर, पुट करोगे, तो x इदर 2 multiply में, इदर आके, divide में हो जाएगा, 0 upon 2 बराबर, कितना हो गया, 0 हो गया, ऐसे यहां पर क्या होगा, cx plus d को किसके बराबर, पुट करोगे, 0 के बर कितना मिल गया, minus t upon c, मिल गया, I hope आप लोगों को यह समझ में आ गई होगी, तो वीडियो को पोज कीजिए, इसको अच्छे से note कर लीजे, next slide पे एक चोटा सा topic, उसको देखते हैं, हमारा lecture खतम हो जाएगा, तो देखिए, हमारा equation है, इसको भी solve कर लेते हैं, क्या है, relationship between 0 and coefficient of a linear polynomial, पहले तो 0 coefficient क्या है, एक बार में वापस से बता देता हूं, तो समाल लो, हमारे को एक px is equal ax plus b type का एक polynomial given है, यहाँ पे conditions में अल्रेडी बता चुका हूं, कि a 0 नहीं होना चाहिए, और a और b क्या होने चाहिए, real numbers होने चाहिए, ठीक है, आर मतलब real number, अब यहाँ पे इसका x बरापर alpha क्या है, इसका एक 0 है, यह हम अल्रेडी मान चुके है, तो हमारे को बताना है कि alpha a और b, इन तीनों में क्या relation है, तो देखो, हमने जब इसका 0 find किया होगा, तो कैसे find किया होगा, जो कि x ए जुकल alpha निकल के आया होगा, तो हमने क्या किया होगा, इस px for finding 0, for finding 0, हमने किया होगा, इस px को किसके बरापर कर दिया होगा, जीरो के, अभी last slide पर हमने यह तो देखा है, कि अगर हमारे को इसका 0 find करना होगा, तो हम क्या करेंगे, px को 0 के equate कर देंगे, और जैसे मैंने बोला कि इसका 0 कि कितना निकल के आया होगा, तो देखो, निकालत multiply में यह तरह के divide का, यानि कि x की value क्या मिली है हमारे को, minus b upon a, यह हमारा क्या है, 0 है, क्योंकि जहां से जो भी x की value मिलती है, वह 0 होता है, और इसको हमने क्या मान रख है, इसको हमने alpha मान रख है, यानि हम बोल सकते है, x बराबर alpha बराबर, कितना होगा, minus b upon a, यानि में relation क् है, वह relation निकल के आता है, कि जो alpha, यानि कि जो 0 होगा, वो किसके बराबर होता है, minus b upon a के बराबर होता है, इसको अगर हम words form में लिखे तो हम बोलेंगे, x physical alpha, alpha यहां पे क्या है, इसका 0 है, बराबर क्या होगा, minus, यह वाला sin minus, b क्या है, देखो, इस वाले polynomial में यह वाला क् क्या है, constant term, यहनि कि ऊपर क्या आ रहा है, b आ रहा है, b का मतलब क्या हो गया, minus of constant term, divide by a, a क्या है, coefficient है किसका, x का, तो नीचे क्या लिख देंगे, coefficient of x, तो यह क्या होता है, alpha, a, और b के बीच में, relation होता है, यह आप लोगों को याद रखना है, अब देखो, इसके उपर question कैसे, पूछा जा सकता है, आप लोग, fastly, कैसे question को solve कर सकते हो, तो देखो, पी, x is equal, 3, x minus 5, क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, हमार अगर आप लोग, direct relation याद रख सकते हो, तो इसका 0, alpha होगा, वो क्या होता है, minus b upon a होता है, अब यहाँ पर बताओ, a कितना है, a तो हो गया, 3 हो गया, और b कितना है, minus 5 हो गया, तो हम एक right rate क्या करना है, इसके अंदर value पूट कर दो, यह वाली value, तो क्या हैगा, a कितना 3 है, तो हमारे को a की value कितनी मल गई, minus minus plus हो जाएगा, sorry, a नहीं, यहाँ पर alpha है, यहाँ कितना alpha है, तो जो हमें alpha की value मिली है, वो कितनी मिल गई, 5 upon 3, और alpha ही हमारा क्या था, 0 था, तो आप लोग अगर यह relation याद रहता है, तो direct भी क्या कर सकते हो, इससे 0 find कर सकते हो, या एक number में अगर आप लोगों से पूछें कि बताओ, 0 और a और b के बेच में क्या relation होता है, तो यह बता सकते, alpha ब्राव होता है, minus b upon, यहाँ पर b क्या होता है, constant term होता है, और a क्या होता है, इस x का coefficient होता है, I hope आप लोगों को यह चीज भी समझ में आगे हूँ कि वीडिय किया जाता है, वो करना सीखेंगे, I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो कर आप लोगों को अच्छा लगा, तो अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और मैंने आप लोगों जो homework questions दिये, उनको solve करके, comment करके बता जीजिए, तो चलो, मिलते हैं हम लोग next lecture में, तब तक के लिए, thank you.